कुल्लू जिला के भुंतर वैली ब्रिज को चौड़ा करने के लिए भुंतर सुधार समिति के सदस्यों ने उपायुक्त कुल्लू आशुतोष गर्ग के साथ मुलाकात की। उपायुक्त को ज्ञापन सौंपने पहुँचे समिति के सदस्यों ने मांग रखी कि इससे पहले भी प्रशासन के द्वारा उन्हें मात्र आश्वासन दिए गए थे, लेकिन धरातल पर कोई काम नहीं हुआ था। भुंतर सुधार समिति के सदस्यों का कहना है कि बैली ब्रिज को चौड़ा करवाने के लिए वे सत्याग्रह भी कर चुके हैं और मुख्यमंत्री को भी ज्ञापन भेज चुके हैं, लेकिन क्या कारण है कि उनकी मांग को अनसुना किया जा रहा है। बैली ब्रिज से रोजाना सैकड़ों लोगों को ट्रैफिक जाम की स्थिति से दो चार होना पड़ रहा है। भुंतर सुधार समिति के पदाधिकारी मेघ सिंह कश्यप ने कहा कि गंडास व मणिकर्ण घाटी के लोगों को रोजाना इसी परेशानी का सामना करना पड़ता है और कुल्लू आने वाले लोग भी जाम के कारण तय समय पर नहीं पहुँच पाते हैं। मेघ सिंह का कहना है कि हालाँकि कई बार इस बैली ब्रिज के मामले को सरकार के समक्ष रखा गया था, लेकिन अभी तक उन्हें सिर्फ मात्र आश्वासन ही मिला है। उन्होंने उपायुक्त से मांग की कि इस मामले को गंभीरता से और, और सरकार के समक्ष इस मुद्दे को रखें ताकि जल्द से जल्द इसे चौड़ा किया जा सके।
हमने पहले भी मतलब सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस को जो है माननीय मुख्यमंत्री जी को तहसीलदार भुंतर के माध्यम से ज्ञापन भेजा था भुंतर ब्रिज को लेकर, लेकिन हमें वहाँ पर जो अभी तक कोई कार्रवाई नहीं मिली थी। फिर हमें दोबारा जो है आज जो है डीसी महोदय के माध्यम से जो है माननीय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी को हमने ज्ञापन भेजा है कि भुंतर पुल के बारे में जो जो भी इसका निर्माण कार्य की जो प्रक्रिया है उसको तेज तेज किया जाए, जल्दी किया जाए, ताकि जो है भुंतर वासियों को जो है जो जाम की जो समस्या है उसे निजात मिल सके। तो इसलिए आज डीसी साहब ने हमें इसका जो है आश्वासन दिया है कि इसकी जो है कार्रवाई चल पड़ी है कि जैसे ही हमारे को जो है बजौरा से क्लोजर मिलता है तो हम तब जो है इसको पुल को उखाड़ सकते हैं और उसके बाद जो है ये कार्य शुरू हो जाएगा।
वहीं प्रतिनिधिमंडल को भी उपायुक्त कुल्लू आशुतोष गर्ग ने कहा कि बैली ब्रिज को चौड़ा करने के निर्माण में तेजी लाई जाएगी। वहीं फोर लेन का कार्य भी जल्द पूरा किया जाएगा और पूरा होने से वाहनों को ट्रैफिक बाजोरा से भेजा जाएगा, उसमें भी लोगों को काफी राहत मिलेगी।